हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त doctor Rajiv. We care we share में आपका दोबारा स्वागत है। अब हम साइकेट्री से हटके कुछ साइकोलॉजी रिलेटेड वीडियोस बना रहे हैं जिसमें आम लोगों को भी हेल्प मिल सके, क्योंकि अभी तक जितने भी हमने वीडियोस बनाए उन सभी वीडियोस में ज़्यादातर हमने मानसिक बीमारियों के बारे में बात की, उनके लक्षणों के बारे में बात की और ये बात की कि कब doctor के पास जाना चाहिए। बट हम चाहते हैं कि हम उन उन वीडियोस पे भी फोकस करें जो साइकोलॉजी मतलब स्टडी ऑफ माइंड, तो हम उन मान, मान ज़रूरतों के बारे में भी बात करें जो हर किसी को चाहिए। जैसे हर कोई खुश रहना चाहता है, अगर कोई अमीर भी बनना चाहता है तो इसलिए मैं अमीर बनना चाहता है या कुछ खरीदना चाहता है, कुछ करना चाहता है ताकि वो खुश रह सके। बट फिर भी ये खुशी लोगों को नहीं मिल पाती है या कई बार लोग नहीं समझ पाते कि वो उतने खुश नहीं हो पा रहे जितना कि वो सोच रहे थे कि ऐसा काम करने से या ऐसा कैरियर में अचीव करने से वो हो जाएंगे। तो एक्चुअली हमें खुश रहने के लिए चाहिए क्या? हमें खुश रहने के लिए सिर्फ पांच चीज़ों की ज़रूरत है। उसमें सबसे पहले आती है हेल्थ, दूसरा आता है पैसा या फाइनेंसिस, तीसरे आते हैं लोग, हमारे घर वाले, हमारे दोस्त और समाज, चौथा आता है बेसिकली मन की शांति चाहिए हमें, और पांचवा आता है हमें mental growth चाहिए। कुछ ऐसा चाहिए कि हम कुछ ना कुछ नया करते रहें, सीखते रहें और हमेशा हम बच्चों की तरह उसकी तरफ उत्सुक रहें। अब हो सकता है कि कुछ लोग बोलें कि मैं अभी तो हेल्दी हूँ, मुझे एक्सरसाइज करने की ज़रूरत नहीं है, या अभी मुझे टाइम के सोने पे ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं तो जवान हूँ, मैं ज़्यादा काम कर सकता हूँ। बट ये सही नहीं है। अगर आपको खुश रहना है तो खुश रहने के लिए, जैसे चाय बनाने के लिए हमें चाय पत्ती चाहिए, चीनी चाहिए, दूध चाहिए, पानी चाहिए, गैस चाहिए और उसका सही मिश्रण होना चाहिए, तभी ही बढ़िया चाय बनेगी जो हम सब लोग समझते हैं। उसी तरह इन पांचों चीज़ों का जब सही मिश्रण होगा तभी हमें वो खुशी मिल पाएगी जो हम चाहते हैं। और उस खुशी में भी ऐसा नहीं है कि मैं कभी दुखी नहीं होता या मैं कभी ज़्यादा खुश नहीं होता, बट फिर भी आप ज़्यादातर अगर खुश रहना चाहते हैं तो आपको इन चार पांचों चीज़ों को करना ही पड़ेगा। जैसे अगर किसी को हेल्थ के बारे में ज़्यादा नहीं सोचता है, वो यंग है, बीस साल का है, पच्चीस साल का है, उसे कोई बीमारी नहीं है, उसे नहीं लगता कि मुझे कोई एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है या मेरा मन करता है कि मैं तो एंजॉय करूं, जब दिल चाहे सोऊं, जब दिल चाहे उठूं। लेकिन उस इंसान को भी बीस मिनट एक्सरसाइज करनी ही चाहिए। बीस से चालीस मिनट एक्सरसाइज हफ्ते में पाँच दिन सभी को करनी चाहिए। वो चाहे ब्रिस्क वॉक हो, जैसे ब्रिस्क वॉक का मतलब है इतनी तेज़ चलें कि आप बात ना कर सकें और आपको पसीना आए, चाहे वो जॉगिंग हो, चाहे वो रनिंग हो, चाहे वो स्विमिंग हो, चाहे वो डांस करना हो, चाहे वो बैडमिंटन खेलना हो, चाहे लॉन टेनिस हो, कुछ भी हो। तो इसमें कुछ लोग बोलते हैं हमारे पास समय नहीं है, हम समय कैसे निकालें। तो उसके लिए मेरा ये जवाब है कि मान लीजिए आप ऑफिस भी जाते हैं तो आप दस मिनट पहले पहुंच जाइए, ऑफिस से दस मिनट पहले सैर कर लीजिए, या छुट्टी जब होती है तो आप दस मिनट लेट चले जाइए। क्योंकि रिसर्च तो यहाँ तक कहती है कि आप चालीस मिनट अगर आप एक्सरसाइज करना चाहते हैं, आप चालीस मिनट इकट्ठे नहीं निकाल सकते, तो दस मिनट अगर आप चार बार निकालेंगे तब भी काम चल जाएगा, या दस मिनट चालीस मिनट की भी ज़रूरत नहीं है, बीस मिनट भी अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं तो वो सफिशेंट है, और वो भी हफ्ते में पाँच दिन, दो दिन आप छुट्टी ले सकते हैं।
अगर आपको health पसंद नहीं है तब भी आपको ये करना ही पड़ेगा, क्योंकि इसके बिना आपको हेल्दी लाइफ नहीं मिलेगी। और इसका बेनिफिट क्या होता है, अगर आप लगातार हफ्ते में पाँच दिन बीस मिनट के लिए एक्सरसाइज करते हैं सिर्फ, और ऐसा लगातार करते रहते हैं अपने बचपन से लेके जब जब तक आप ज़िंदा रहते हैं, तो आपको लगभग बीस साल ज़्यादा बढ़िया मिलते हैं ज़िंदगी जीने के। एक तो आपकी लगभग उम्र बढ़ती है आठ से दस साल, और बारह साल आप बिना बीमारी के जिएंगे। तो इससे ज़्यादा क्या चाहिए हमें कि पच्चीस परसेंट जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो बहुत बढ़िया हो जाएगी। आज की तो हमें आज तो अच्छा लगेगा ही कि मैं आज सैर करने गया, आज मैंने जॉगिंग की, आज मैं स्विमिंग गया, मेरे कुछ नए फ्रेंड्स बने, मैंने कुछ और किया, और उसके बावजूद ये हमारे को लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट भी होगा। कोई है ठीक है, कोई अगर रनिंग में दस किलोमीटर भागना चाहता है या मैराथन करना चाहता है या कोई स्विमिंग में कुछ और करना चाहता है या डांसिंग में कोई डांसिंग सीखना चाहता है, वो एक अलग मुद्दा है। लेकिन हमें health के लिए इतना टाइम तो देना ही पड़ेगा अगर हम खुश रहना चाहते हैं। दूसरी बात, हम बात करते हैं पैसे की। हर कोई ये समझता है कि पैसे ज़िंदगी जीने के लिए बहुत ज़रूरी हैं, मैं भी ये मानता हूँ, लेकिन पैसों की उतनी अहमियत भी नहीं है जितना लोग समझते हैं। काफ़ी लोगों को ये भ्रम है कि बहुत सारे पैसे आएंगे तो वो बहुत खुश हो जाएंगे, जबकि रिसर्च ये कहती है कि जिनकी करोड़ों की भी लॉटरी लगती है, लगभग एक साल के बाद वो उससे भी ज़्यादा गरीब हो जाते हैं जितने उनकी लॉटरी से पहले उनके पास पैसे थे। ऐसा होता क्या है, क्योंकि जब बहुत सारा पैसा अचानक आता है तो वो बहुत सारा खर्चा करते हैं, कुछ लोगों में भी बांट देते हैं और उनके रिश्ते टूट जाते हैं, जबकि सामाजिक रिश्ते बहुत ही ज़रूरी हैं खुश रहने के लिए। तो उनके आसपास वो लोग हो जाते हैं जो मनी माइंडेड हैं या जिन या वो दूसरे लोगों से कट जाते हैं क्योंकि अचानक वो दूर चले जाते हैं। तो इसके डिटेल में और नहीं जाऊंगा मैं, लेकिन हाँ, क्या पैसा चाहिए? बिल्कुल चाहिए, लेकिन उसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम भूल जाते हैं, हम पैसों को दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख इस तरह से देखते हैं। हम कभी ये नहीं देखते कि अगर हमारी महीने की इनकम मान लीजिए दस हज़ार है या एक लाख है या पाँच लाख है या पचास हज़ार है, वो हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि इनकम हमेशा ही हंड्रेड परसेंट रहेगी। तो आप कोशिश कीजिए कि जो आपके खर्चे हैं वो पचास परसेंट से ज़्यादा ना हो। क्यों ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं, जो कि सुनने में थोड़ा अजीब लगता है जब मैं अपने दोस्तों से डिस्कस करता हूँ और उनको ये आइडिया देता हूँ, जो मुझे खुद भी प्रैक्टिस करने में थोड़ी दिक्कत हुई, क्योंकि खर्चे तो ऐसा लगता है पूरी तनख्वाह ही खत्म हो जाती है, हम बचाएंगे कैसे, तू तो बात कर रहा है पचास परसेंट की। बिकॉज बीस परसेंट तो हमें जो है या बीस टका तो हमें अपनी रिटायरमेंट के लिए जोड़ना चाहिए, चाहे वो हम बैंक में जोड़ें, एफडी में जोड़ें, जैसा हमारा मन करता है, मार्केट में जोड़ें या प्रॉपर्टी खरीदें, जो मर्जी करें। जो बीस परसेंट है वो तो इसलिए होना चाहिए ताकि हम पैसे के तौर पे चिंता करने की ज़रूरत ना हो, क्योंकि पैसे के तौर पे आप तभी अमीर होंगे जब आपको पैसों की चिंता करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप पैसों के बारे में ही सोच रहे हैं तो आपको खुशी कहाँ से मिलेगी? जब आपको लगता है कि हाँ अब मैंने इतना खर्चा है, अब मैं इससे आगे नहीं जाऊंगा, क्योंकि कहीं ना कहीं तो हमें लाइन ड्रॉ करनी ही पड़ेगी। कोई कितना भी कमाए उसकी लिमिट कभी नहीं आ सकती है, और वो और मेहनत करे तो शायद कुछ और भी कर सकता है, बट कहीं ना कहीं उसको लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी कि अब इससे आगे मुझे नहीं जाना है, मैं अपने खर्चे इसी लिमिट में रखूँगा और इसी बचे हुए पैसे से बीस परसेंट मैं जो है अपने रिटायरमेंट के लिए रखूँगा, तीस परसेंट में मुझे ट्रैवलिंग भी करनी है, घूमने भी जाना है, मुझे इन्वेस्टमेंट भी करनी है, घर की ईएमआई भी देनी है, ये भी करना है, वो भी करना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो हम अपनी तनख्वाह है उसको सौ रुपये के हिसाब से देखें, और सौ में से पचास ही खर्च करें और बाकी पचास जो है अपने फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए और अपने प्रेजेंट को एंजॉय करने के लिए या इन्वेस्टमेंट करने के लिए देखें। तो बीस टका जो है या बीस रुपये जो है सौ रुपये में से वो तो होंगे जो तीस चालीस साल के बाद इस्तेमाल होंगे, और जो तीस रुपये होंगे वो इस्तेमाल होंगे अगले पाँच साल में या दस साल में, और जो पचास रुपये हैं वो हम मंथली खर्चा कर सकते हैं। अगर इससे कोई कम भी कर सकता है तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर इतना नहीं कर पाएंगे या बीस टका भी हम नहीं जोड़ पाएंगे तो हम फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं होंगे। आपको जान के हैरानी होगी कि सौ में से पचानवे लोग अपने आप पे निर्भर नहीं हो पाते रिटायरमेंट के बाद। इसका मतलब पचानवे परसेंट लोग इस नियम का पालन नहीं करते, इसीलिए वो पैसे को लेके परेशान रहते हैं। उसके बाद दूसरी बात आती है समाज और रिलेशंस की। हमारे समाज में हमें ये तो बहुत अच्छे से सिखाया जाता है कि अपने बच्चों की केयर करो, अपनी फैमिली की केयर करो, लेकिन हम एक चीज़ मिस आउट कर जाते हैं कि लोगों की भी केयर करनी चाहिए, दोस्तों की भी, कलीग्स की भी जो ऑफिस में काम करते हैं या हमारे साथ जो लोग काम करते हैं, या समाज या सोसाइटी की भी। चाहे आप स्वच्छ भारत की बात कर लीजिए कि उसमें हम मिल के हम कोई ऐसी जगह साफ़ करें जिसका हमें पर्सनली कोई फ़ायदा ना हो, या कोई दान धर्म करता है या किसी एनजीओ में जाता है या कुछ और करता है, तो इस तरह की एक्टिविटीज़ जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं हमें खुद को खुश रखने के लिए। रिसर्च यहाँ तक कहती है कि जो लोग दूसरों की मदद करते हैं वो कहीं ज़्यादा खुश रहते हैं उनके मुकाबले जो लोग दूसरों की मदद नहीं करते। तो जब भी इस पर एक्सपेरिमेंट्स भी हैं जो मैं अभी डिटेल में डिस्कस नहीं कर रहा, लेकिन जो लोग अपने घर के अलावा, अपने फैमिली के अलावा दोस्तों में, समाज में या कुछ ऐसे काम करते हैं जिनसे उनको कोई डायरेक्ट बेनिफिट नहीं हो रहा बट दूसरों को फ़ायदा हो रहा है, उससे हमारा आत्मसम्मान बहुत बढ़ता है। तो ये बहुत ही ज़रूरी है खुश रहने के लिए कि हम दूसरों की मदद करें, इसलिए ताकि हम अपनी मदद कर रहे हैं एक तरह से। तो खुशी के लिए ये एक चीज़ बहुत ज़रूरी है। उसके बाद अगली बात करते हैं mental growth की। ज़िंदगी में कई बार क्या होता है, जब कॉलेज ख़त्म हुआ, किताबें बंद, तब तक तो काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें पढ़नी पड़ती हैं जो हम पढ़ना भी नहीं चाहते थे। अब तो हम, हमारी मर्ज़ी है, हम जॉब में आ गए, हम प्रोफेशन में आ गए, या हम मेंटली फ्री हो गए, अब एक फाइनेंशियल स्टेटस जो है वो सेट हो गया है, हमने खर्चे अपने सेट कर लिए हैं, तब भी हमें आगे बढ़ने से रुकना नहीं चाहिए। हम अपने प्रोफेशन में भी आगे बढ़ सकते हैं ताकि हमें और तरक्की मिल सके और आगे जा सके। हम अपनी हॉबीज़ को भी परस्यू कर सकते हैं, जैसे कोई पेंटिंग है, कोई ड्राइंग है, कोई म्यूज़िक है, कोई कराटे है, कुछ भी ऐसा जो आप पहले करना चाहते थे इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि घर वालों ने करने नहीं दिया, या पैसों की ज़रूरत थी इसलिए हम वो काम नहीं कर पाए, या हम सिर्फ अपने फाइनेंसिस को समझने के लिए एक कोर्स करना चाहते हैं कि हम पैसों को समझ पाएँ, या हम यूट्यूब पे वीडियोस ही देखते हैं हिस्ट्री के जो हम पहले देख नहीं पाते थे, जो इन्फॉर्मेशन अब अवेलेबल है। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद जो है पांचवी चीज़ आती है जिसको बोलते हैं मन की शांति, peace of mind. इसके बारे में लोग ये सोचते हैं जैसे ये जो है ये तो तभी मिलेगी जब लोग रिटायर हो जाएंगे या फ्री हो जाएंगे या हमें किसी गुरुजी के पास जाना पड़ेगा। ऐसा नहीं है, मन की शांति सभी को चाहिए। रात को जब भी कोई इंसान सोना चाहता है वो चाहता है कि उसका मन शांत हो जाए, वो बिल्कुल रिलैक्स्ड हो जाए। और ये मन की शांति आम आदमी अपने जीवन में भी ले सकता है, गृहस्थी वाले आश्रम में भी ले सकता है, या वो घर वालों के साथ रह के भी ले सकता है। तो मन की शांति के लिए जो है वो तभी मिलेगी हमें जब हम वो काम करेंगे जो हमें ठीक लगते हैं। अगर हम कोई ऐसा काम करते हैं जो हमारे मन को ठीक नहीं लगता तो हमें मन की शांति नहीं मिलेगी। और इम्पॉर्टेंट ये है, कई लोगों को ऐसा लगता है कि खुश रहने का मतलब है सीधा जो है आप किसी मेडिटेशन सेंटर में जाएं या किसी गुरु जी के पास जाएं या कुछ और करें। उससे पहले जो है हमें अपनी नींद ठीक करनी पड़ेगी, हमें अपना खाना ठीक करना पड़ेगा, हमें रेगुलर एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, हमें अपने पैसों को मैनेज करना पड़ेगा, हमें जो है अपने अलावा दूसरों के बारे में भी सोचना पड़ेगा, चाहे वो घर वाले हैं, दोस्त हैं। और हमें जो है कुछ ऐसे काम करने पड़ेंगे जिसमें हमें मज़ा आता है, जो हमें अच्छा लगता है। वो काम जो हम तब भी करते हैं अगर हमें पैसा मिलता, और तब भी कर रहे हैं अगर हमें पैसा देना भी पड़ता है। नहीं मिल रहा हो तो एक अलग बात है। मैं यहाँ तक कह रहा हूँ कि अगर कुछ काम ऐसे हैं जो आपको अच्छे लगते हैं और पैसा देना पड़ता है उसको सीखने के लिए, तो वो भी करने चाहिए, वो बहुत मन की शांति देते हैं। तभी हमें आखिरी वाली चीज़ मिल पाएगी जो दलाई लामा जी कहते हैं कि आखिरी ज़िंदगी में हर किसी को क्या चाहिए, मन की शांति चाहिए या मोक्ष चाहिए, तो वो तभी मिलेगा जब हम ये सारी चीज़ें करेंगे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। तो अगर आप खुश रहना चाहते हैं तो आपको ये पांचों चीज़ें जब आप करेंगे तभी आपको खुशी मिल पाएगी। अगले वीडियो में हम कुछ ये भी समझाने की कोशिश करेंगे कि खुशियाँ किस तरह की होती हैं। तो धन्यवाद।